सर जी मैं तो नया नया हूँ, मैं सबमर्सिबल मोटर वाइंडिंग का काम सीखना चाहता हूँ, तो सर जी मैं क्या करूँ? मैं तो नया हूँ लेकिन मुझे काम सीखने में बहुत ही दिलचस्पी है, लेकिन मैं क्या करूँ, यानी कि मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ? और सर जी आप तो बड़े होशियार हैं, आपके पास सभी मोटर का डाटा है, हमारे पास कोई डाटा नहीं है, तो हम उसके लिए क्या करें? तो और दूसरी ये बात है कि जो वाइंडिंग सीख गए हैं तो उनका क्या कहना है कि सर जी हम मोटर रिवाइंड कर रहे हैं लेकिन हमें बहुत दिक्कत आ रही है मोटर वाइंडिंग करने में, तो आसान तरीके से हम मोटर को कैसे रिवाइंड कर सकते हैं? तो ये जो वीडियो है नए लोगों के लिए है और आज इस वीडियो के अंदर आप जान जाएंगे कि नए लोगों के लिए क्या करना होगा अगर आपको मोटर वाइंडिंग का काम सीखना है। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपका ये क्वेश्चन है कि कोई व्यक्ति वीडियो देख के मोटर रिवाइंड कर सकता है या फिर नहीं, तो मेरा जवाब है हाँ, हमारी वीडियो देख के कोई भी व्यक्ति मोटर रिवाइंड करना सीख जाएगा। हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट। जबकि मैं लोगों की वीडियो देख के मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो आप मेरे वीडियो देख के क्यों कुछ नहीं कर सकते? तो हंड्रेड परसेंट आप मतलब कहाँ पे जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, कोई शॉप पे जाने की ज़रूरत नहीं, कोई दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं है। हंड्रेड परसेंट आप हमारी वीडियो देख के आप मोटर वाइंडिंग का काम सीख सकते हैं, ये मेरी फुल गारंटी है। अगर आपको विश्वास नहीं आ रहा तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाइए और वहाँ पे जाके लोगों के कमेंट पढ़िए। अगर आपको पढ़ना नहीं आता तो किसी दूसरे के हाथ में मोबाइल दीजिए और उसी से पढ़ने लगाइए, तो वो आपको सारी चीज़ें बता देगा। और आप लोगों से यानी कि जो मोटर वाइंडिंग का काम सीख गए हैं हमारी वीडियो से, उनके से एक, उनसे एक निवेदन है कि प्लीज़ कमेंट बॉक्स के नीचे आ, कमेंट कीजिए कि हाँ सर जी मैंने आपकी वीडियो देख के मोटर रिवाइंड करना सीख गया हूँ, ताकि नए लोगों को भी पता चले। क्योंकि भाई ये मतलब हम जो हैं लोगों को मदद करने की सोच रहे हैं, अगर आ, आपकी वजह से अगर कोई इंसान आगे जा पाता है तो ये बहुत बड़ी बात है, यानी कि बहुत बड़ी, उसके लिए मतलब कोई शब्द नहीं है। ठीक है, आप चाहे मतलब जो भी हो, आ, मतलब आप जो परमेश्वर के प्रति जितना प्यार जताना चाहते हैं तो लोगों की मदद करके आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। अभी दूसरी बात ये है कि आपको हमारी वीडियो देखने के बाद भी फिर भी आपको ये सवाल है कि सर जी हमें फिर भी आपकी वीडियो देख ली है लेकिन फिर भी थोड़ा सा कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो फिर क्या करें? तो मैं आपको स्टार्ट से बताऊंगा आपको क्या करना है। सबसे पहले इस वीडियो के एंड में आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, स्पेशल नए लोगों के लिए वीडियो है, उसके अंदर कुछ दस बीस वीडियो हैं, तो शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेने हैं। ठीक है, इसमें आपको फिफ्टी परसेंट नॉलेज आ जाएगा। जो नए हैं उनके लिए फिफ्टी परसेंट है और जो पुराने हैं यानी कि जो बहुत सारे वीडियो देखे हैं उनके लिए हंड्रेड परसेंट है। उतने वीडियो देखने के बाद आपको मोटर रिवाइंड करना आना ही चाहिए। ठीक है, और ये जो मेरा वीडियो आता है हर संडे को, ये नॉलेजफुल आपको लगता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप ये वीडियो ना भी देखेंगे तब भी आप मोटर रिवाइंड करना सीख जाएंगे। ये जो मेरे वीडियो आते हैं हर संडे को, सिर्फ देखना है और छोड़ देना है, बिल्कुल याद नहीं रखना है। ठीक है, भूल जाना है।
बस मैं यही कहूँगा। मैं किसी भी मेरे वीडियो को आपको याद रखने का बिल्कुल भी मतलब इजाज़त नहीं देता हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ वीडियो देखना है नॉलेज के लिए। सबसे पहले मैं आपको एक नॉलेज की डेफिनेशन बताता हूँ मेरी तरफ से। नॉलेज क्या है? नॉलेज दोस्तों वो चीज़ है जो हमें अपने ज़िंदगी को आसान बना देता है। मैं इसी को नॉलेज कहता हूँ। अगर आपको नॉलेज है तो आपकी ज़िंदगी बड़ी बड़ी ही आसानी हो जाती है, ठीक। तो चलिए अभी मेन मुद्दे पे आते हैं कि आप अगर नए हैं लेकिन आपको फिर भी वीडियो देख के कुछ समझ में नहीं आ रहा तो आपको क्या करना है, मैं बताता हूँ आपको क्या करना है। तो आपको क्या करना है, आपके यहाँ पे कोई तो मोटर वाइंडिंग करने वाला बंदा होगा, चाहे वो 10 किलोमीटर पे होगा, चाहे वो 5 किलोमीटर पे होगा, चाहे वो 40-50 किलोमीटर पे होगा। आपको सबसे पहले वहाँ पे जाना है। मोटर वाइंडिंग का काम सीखने के लिए नहीं, किसी काम के लिए जाना है। यानी कि मुझे काम करना है, यानी कि मुझे पैसों की ज़रूरत है और हम आपके यहाँ पे काम करेंगे, ये इस हिसाब से जाने वाला है। क्योंकि मैंने दुनिया में बहुत सारे बंदे देखे हैं कि जो कि लोगों को मोटर वाइंडिंग का काम सिखाने में दिलचस्पी नहीं रखते हैं, ठीक है। आप जैसे ही कहेंगे कि हमें मोटर वाइंडिंग का काम सीखना है तो आपको ठीक से सिखाएंगे नहीं, जाहिर सी बात है, क्योंकि इंसान हमेशा गलती करता है, उनको वो भाषा समझ में नहीं आएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे बस आपको वहाँ पे जाके खोल फिटिंग का ही काम सीख लेना है। बेरिंग, बुश और मोटर को खोलते कैसे हैं, जोड़ते कैसे हैं, बस यही आपको काम सीखना है। और बाकी का जो वाइंडिंग का जो काम है आप हमारी वीडियो देख के सीख जाएंगे। हालांकि खोल फिटिंग का भी काम हमारी वीडियो देख के आप सीख सकते हैं, ठीक है। यही काम करना है आपको। अभी अगला जो आपका ये सवाल है कि सर जी आपको बहुत सारे मोटर का डाटा पता है और हमें कैसे पता चलेगा, अगर हम कोई मोटर खोलेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा कि इस मोटर के अंदर कितने टर्न है, इसका क्या पिच है, इसका क्या गेज है, कैसे पता चलेगा? आप तो होशियार लोग हैं भाई साहब। इतनी आसान सी बात है, मुझे हर रोज़ एक कमेंट आता है, एक कमेंट, सर जी हमें इस मोटर का डाटा बताइए। अरे यार आपको डाटा क्यों चाहिए, क्यों चाहिए बताओ आपको? आपकी कोई कंपनी है क्या, डाटा चाहिए आपको? क्यों क्यों चाहिए? वहाँ पे जहाँ पे कंपनी है वहाँ पे बड़े बड़े इंजीनियर लोग बैठे हैं, उनसे ज़्यादा दिमाग चलाएंगे क्या आप लोग? हाँ, आपको किसी भी मोटर की डाटा की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसी मोटर के अंदर सभी डाटा है। बस दिमाग में एक ही बात रख लो, क्या रख लो, जैसी मोटर है वैसी करनी है। जो मोटर का पिच होगा उसी पिच से हम रिवाइंड करेंगे, जो मोटर के अंदर गेज है उसी गेज को हम डालेंगे, ठीक है। तो यही चीज़ है, मोटर का डाटा किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं। मोटर खोलने के बाद उस मोटर का पिच क्या है, उस मोटर के टर्न क्या है, उस मोटर के अंदर गेज कौन सा है, ये सारी चीज़ें आपको देख लेनी है। अभी मोटर खोलने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ों का पता लगेगा। देखिए, कॉइल कट करके निकालेंगे तो आपको मोटर का पिच और मोटर के टर्न आसानी से मिल जाएंगे, ठीक है।
एक स्लॉट में गेट पूरी कॉइल निकालना है, उसके अंदर टर्न देखने हैं कितने हैं, बीस बाईस टर्न है, लिख के रखना है मोटर के ऊपर या फिर किसी पर्चे के ऊपर, ठीक है। ये काम हुआ पहला, टर्न तो पता चल गए। पिच यानी कि हमारी जो कॉइल है कौन से स्लॉट से लेके कौन से स्लॉट में डली है उसे हम पिच कहते हैं। तो वो पिच जो है आपको देख लेना है, एक ते दस है क्या, एक ते आठ है क्या, कितना पिच है वो आपको अपने हिसाब से नोट करके रखना है। पिच भी पता चल गया। अभी सबसे जो बड़ी बात है जो आपके सर पे मतलब मंडरा रही है वो है कि हम गेज कैसे चेक करें। <laughs> गेज कैसे चेक करें, क्योंकि हमारे पास गेज मीटर तो है ही नहीं। तो चलिए आसान सा तरीका बताता हूँ। मोटर को तोड़ना है, सॉरी मोटर को नहीं तोड़ना है, मोटर के कॉइलों को तोड़ना है, उस मोटर के टर्न गिनने हैं, पिच देख लेना है, नोट कर लेना है, काम खत्म। मोटर की तार को पूरा निकालना है, उसको जला देना है, ठीक है, जला देना है। जला देने के बाद दुकानदार के पास जाना है आपको, अपने शहर में होगा, ठीक है, अपने बड़े शहर के अंदर जहाँ पे मोटर वाइंडिंग का तार मिलता है वहाँ पे जाना है। वहाँ पे बस उसके काउंटर के ऊपर वो स्क्रैप रख दो, मोटर का जला हुआ तार रख दो, बोलने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, स्क्रैप रख दो, उतना ही तार आपको वो दे देगा। साथ में गेज भी चेक करके बताएगा कि गेज कौन सा है, आपको क्या ज़रूरत है गेज मीटर। आपके पास गेज मीटर की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो हम दो तीन हज़ार रुपये लगा के स्टार्ट से स्टार्ट कर सकते हैं। हालांकि आपको सिर्फ स्टार्ट करने के लिए पाँच सौ रुपये सामान की ज़रूरत है, बस वो पकड़ मार स्क्रू ड्राइवर और जो पाने वगैरह खोलने सिर्फ पाँच सौ रुपये खर्चा है। अगर स्टैंड वगैरह बनाते हैं दो से लेके तीन हज़ार तक खर्चा हो जाएगा। गेज मीटर खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। दुकानदार के पास गेज मीटर होता है, उसका काम ही यही है कि उसको कितना तार हम देने के बाद कितना तार वो देगा आपको। आपको उतना तार देगा जितना मोटर को आपको लगेगा। आपको कोई दिमाग चलाने की कोई ज़रूरत नहीं, बस स्क्रैप रख दो काउंटर पे, वो आपको उतना ही तार दे देगा। कम पड़ा तो फिर मुझे बोल लेना। वो दुकानदार है, उसको सब पता है, उसका गेज कित कौन सा देना है, उसका वायर कितना देना है, जला हुआ तार अगर तीन किलो का है तो हमें नया तार कितना देगा, वो राइट आपको पूरा कैलकुलेशन करके देगा। फिर भी मेरे हिसाब से बताता हूँ, अगर आप एक किलो का तार जलाते हैं, एक किलो का अगर तार जलाते हैं कोटिंग सहित, एक किलो का तार अगर जलाएंगे कोटिंग सहित, तो वो तार में स्क्रैप में और पुराने तार में, यानी कि वो एक किलो की तार में डेढ़ सौ ग्राम का डिफरेंस आ जाएगा, 120 से लेके डेढ़ सौ, यानी कि एक किलो के लिए आपको 120 ग्राम या फिर डेढ़ सौ ग्राम तार नया ज़्यादा लेना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि मैंने एक किलो का तार निकाल लिया मोटर से, ठीक है, अगर हमने इसको जला दिया तो वो साढ़े आठ सौ ग्राम का होगा।
तो आपको कितना तार लेना पड़ेगा? एक किलो का। उस साढ़े आठ सौ में डेढ़ सौ ग्राम ऐड कर लो तो कितना हो जाएगा? एक किलो। ठीक है, इतना तार आपकी मोटर को पूरा परफेक्ट बस हो जाएगा, उसमें आपकी पूरी मोटर रिवाइंड हो जाएगी। अगली जो बात करते हैं, कुछ लोग जो हैं हमारे वीडियो देख के मोटर वाइंडिंग का काम सीख गए हैं, बस उनको दिक्कत ये आ रही है कि मोटर थोड़ी सी हार्ड जा रही है। उनके लिए मैं कहना चाहूँगा, आपको एक साल तक मोटर हार्ड ही जाएगी, क्योंकि मोटर वाइंडिंग का काम जो है ऐसा नहीं कि कोई पार्ट लाए और उसको बिठा दिया और चल गया, ठीक है। तो शुरू शुरू में आपको जो मोटर है वो रिवाइंड करने में थोड़ी सी दिक्कत करेगी। अगर आप पहले दिन मोटर रिवाइंड करेंगे तो आपको पूरा एक दिन लग सकता है, जो कि हम डेढ़ घंटे में रिवाइंड करते हैं। एक घंटा बहुत हुआ, यानी कि डेढ़ घंटा लगेगा, पूरा कॉइल हम ही बनाएंगे और हम ही रिवाइंड करेंगे तो डेढ़ घंटा लगेगा, ठीक है, यानी कि वन पॉइंट फाइव घंटा लगेगा। और उनके लिए मैं कहना चाहूँगा, अगर आप नए हैं तो लेके दो से लेके तीन टर्न कम करके मोटर को रिवाइंड कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। मैं कह रहा हूँ आपको शुरू शुरू में आपको दो से लेके तीन महीने तक ये करना है कि दो से लेके तीन टर्न जो है वो कम करना है आपको, और आपको मोटर रिवाइंड कर देना है। और ये मोटर को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, नहीं आएगा। लेकिन फिर भी प्रॉब्लम आती है छः महीने के अंदर, फिर भी मैं कह रहा हूँ अगर फिर भी प्रॉब्लम आती है तो आपको मोटर कम पैसे में फिर से रिवाइंड करके देनी है। आपको ज़रूरत है प्रैक्टिस की, ठीक है। तो आपको कोई बंदा मोटर रिवाइंड करने दे रहा है तो ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। और शुरू शुरू में काम आप स्टार्ट करेंगे तो बहुत ही कम पैसे लेंगे, ठीक है। तो फिर ये आपका ये जो काम है आगे चलता चला जाएगा। फिर अगर आप एक बार आपको जजमेंट आ जाएगा, यानी कि जिस तरह अगर हम मोटरसाइकिल सीखते हैं और एक साल दो साल हमें जाते हैं परफेक्ट होने के लिए, तो उसी तरह मोटर वाइंडिंग का होता है। आपको परफेक्ट होने के लिए एक बीस तीस मोटर तो रिवाइंड करेंगे आप तो बिल्कुल परफेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको मोटर हार्ड जा रही है तो इसकी वजह से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ मोटर बहुत ही हार्ड होती हैं, कुछ मोटर बहुत ही आसान होती हैं। हम लोग वाइंडर हैं लेकिन फिर भी हमें कोई कोई ऐसी मोटर मिल जाती है जो कि हमें भी बहुत हार्ड लगती है, ठीक है। लेकिन ज़िंदगी में कठिन से ज़्यादा आसानी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए आसान मोटर बहुत ज़्यादा होती है, हार्ड मोटर बहुत ही कम होती है। अब एक बात कहना चाहेंगे कि अभी का आपका सवाल रह सकता है कि अगर हम शुरू में मोटर रिवाइंड करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले हम रिवाइंड करने के लिए कौन सी मोटर लें, कौन सी मोटर लेंगे जो कि हमें बहुत आसान होगी और बिल्कुल चल ही जाएगी। तो दोस्तों आपको जब आप कोई भी सबमर्सिबल मोटर है फर्स्ट टाइम रिवाइंड कर रहे हो तो आपको पाँच एचपी की मोटर लेना है, वो भी पानडुब्बी, ठीक है। पाँच एचपी की पानडुब्बी सबमर्सिबल मोटर आपको सबसे पहले रिवाइंड करना है, जिसका दस बारह पिच होगा, जो भी टर्न होंगे सो होंगे, जो भी तार होगा सो होगा, जो भी गेज होगा सो होगा, ठीक है। सबसे पहले आप पाँच एचपी की मोटर जो कि थ्री पीस की है उसको रिवाइंड करेंगे, और ये मोटर रिवाइंड किया आपने और ये मोटर आपका घूम गया तो सारे गांव में पेड़े बांटो, क्योंकि ये एक मोटर आप रिवाइंड करेंगे पाँच एचपी का थ्री फेज मोटर तो आपको किसी को भी कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी दिमाग की ज़रूरत है तो आप उस पाँच एचपी मोटर से कौन सी भी मोटर आने तो आप उसको रिवाइंड कर सकते हो, कोई नई चीज़ नहीं होती है। इसके अंदर दो कॉइल आ गए दस बारह पिच के, हो सकता है किसी मोटर में चार आएंगे, अरे यार दस भी आने दो, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। जिस तरह हमारे एक साइड दो कॉइल रहते हैं और आगे की साइड में दो कॉइल रहती हैं, उसी तरह तीन कॉइल आ जाएंगे तो एक साइड तीन कॉइल रहती हैं और आगे की साइड में तीन कॉइल रहती हैं, जिसका पिच चौदह सोलह अठारह, चौदह सोलह अठारह, छत्तीस स्लॉट में किसी तरह भी आ सकता है। बात करते हैं हम सिंगल फेज की, तो सिंगल फेज के अंदर कनेक्शन थोड़ा सा प्रॉब्लम है, यानी कि कनेक्शन थोड़ी सीखने की ज़रूरत है। हमारे वीडियो से आप सीख सकते हैं या फिर एक ही दिमाग में रखेंगे कि जैसा है वैसे करना तो वैसा ही हो जाएगा। वो भी मोटर जो है आपको रिवाइंड करने की मतलब आ, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं उसके अंदर। अगर आप कोई भी थ्री फेज थ्री फेज का पाँच H P submersible motor rewind करना सीख जाते हैं तो दुनिया का कोई भी मोटर आप रिवाइंड कर सकते हैं। इस बात को नोट कर लीजिए, क्योंकि हमने भी सिर्फ पाँच एच पी का ही मोटर सबसे पहले रिवाइंड किया है और सबसे पहले दिक्कत आएंगी, लेकिन एक ही रूल रहेगा हमारी लाइफ का, एक बार मोटर के अंदर गलती होगी तो हम उसको दोबारा कभी नहीं करेंगे। मैं कहता हूँ एक बार आपका पीच चुकने दो, पीच में गलती हो, ठीक है, एक से दस भरना था आपने एक से ग्यारह में भर दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, ये आपको हाँ ज़िंदगी में एक बार करना ही है, लेकिन वहाँ से आगे कभी भी पिच में चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। मान ली एक समस्या, एक ही कॉइल में हमारी टर्न कम ज़्यादा हो गए, हो गए सो हो गए, लेकिन बाद में नहीं होना चाहिए। हो सकता है कि हम मोटर रिवाइंड करते करते हमारी मोटर स्टैंड के ऊपर से नीचे गिर गई और हमारी कॉइल शॉर्ट हो गई, हो गई सो हो गई, बाद में नहीं होना चाहिए। ज़िंदगी में हर एक चीज़ एक बार होनी चाहिए, दोबारा नहीं होनी चाहिए। एक ही चीज़ में हमें समझ में आना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं। एक बार हम अगर मोटरसाइकिल पर से गिर जाते हैं तो ज़िंदगी में बाद में कभी नहीं गिरेंगे। क्यों नहीं गिरेंगे? उसी से हम सीख जाएंगे। और ज़रूरी नहीं है कि हम ही सारी चीज़ें सीखें, यानी कि हमें तकलीफ हो कि हम ही सारी चीज़ें सीखें, ये ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो आप किसी दूसरों के चीज़ से भी आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे कि आपने मोटर को रिवाइंड किया, ज़ोर से घस घस के आपने तारों को डाल दिया और आपकी मोटर शॉर्ट हो गई, शॉर्ट हो गई सो हो गई, बाद में नहीं होना चाहिए। हालांकि हम नए वाइंडर हैं, हमसे भी मोटर शॉर्ट होती है तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई अगर हार्ड मोटर आ जाती है तो हो जाती है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। शुरू शुरू में आपकी एक दो एक दो तीन मोटर शॉर्ट हो जाएंगी, उसके आगे नहीं होंगी। ये आप किसी से मतलब लिख के लेने की कोई ज़रूरत नहीं नहीं, लेकिन मैं कह रहा हूँ आपको तो सुन लीजिए। आप मेरे, मेरे पे अगर बिलीव करते हैं तो ये सारी चीज़ें मैं सच बताऊंगा। अभी एक बात कहना चाहूँगा, यूट्यूब पे आपने बहुत सारे लोगों की वीडियो देखे होंगे, मेरे भी देखे होंगे और किसी वाइंडर की भी देखे होंगे, ठीक है। और एक इससे पहले मैं आपको बताने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा कि यूट्यूब पे कोई भी चीज़ गलत नहीं सिखाते हैं, सुन लिया? यूट्यूब पे कोई भी इंसान अपनी चीज़ जो है वो गलत नहीं सिखाता है भाई लोग। वो उनका उनका तरीका होता है रिवाइंड करने का और अपना अपना तरीका होता है। यूट्यूब में अगर आपके सभी की वीडियो देखते बैठेंगे तो आपका दिमाग चकरा जाएगा। किसी एक इंसान को फॉलो कर लो और उसी इंसान को टोटली फॉलो करो और बाकी के जो इंसान के जो वीडियो हैं वो भी देखो, लेकिन नॉलेज के लिए, ठीक है। यानी कि हम अगर, अगर, अगर हम कोई सिरा अगर राइट हैंड तरफ रख रहे हैं, कोई राइट लेफ्ट हैंड तरफ रख के रिवाइंड कर रहा है तो आपका दिमाग का जो है वो दही हो जाएगा। मैं फिर भी कह रहा हूँ उनको फॉलो करो या फिर मुझे फॉलो करो या फिर किसी को भी फॉलो करो, सही गलत देख लो और आप मतलब सभी चीज़ों के सही सभी चीज़ों के जो है उसको एक डिब्बे में डाल दो, उसको मिला लो, मिक्स कर लो, उसके अंदर से जो आउटपुट आएगा वो आप सीख लो, ठीक है। स्टीयरिंग आपके हाथ में है, बहुत सारे लोग कुछ भी बताएंगे आपको गाड़ी कहाँ पे चलाना है वो आपको देख लेना है। ये मतलब हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा रोल है। अगर हम कोई गाड़ी पे स्टीयरिंग पे बैठते हैं तो किसी बाजू वाले की सभी लोगों की बात सुनेंगे हम, लेकिन हम खुद करेंगे, ठीक है। यानी कि बाद में नहीं कहेंगे कि तुमने ही कहा था कि इधर से जाना है उधर से जाना है, फिर गलती हो गई, फिर क्यों डाला आपने, स्टीयरिंग तो आपके हाथ में थी ना, तो आपको ही चलाना होगा ठीक से, ठीक है। मैं सबसे पहले अभी एक बार रिपीट कर रहा हूँ कि यूट्यूब पे कोई भी मुझे नहीं लगता कि गलत नॉलेज दे रहा होगा। यूट्यूब पे गलत नॉलेज देने वाले हैं लेकिन सिर्फ दस परसेंट हैं, ज़्यादा लोग नहीं है, ठीक है, मेरे हिसाब से। यानी कि यूट्यूब पे आपको बहुत ज़्यादा, यानी कि यूट्यूब पे आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज ही नॉलेज मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की लंबाई जो हो गई है ज़्यादा, इस वीडियो के हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। ये वीडियो कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। और अभी एक काम करना है आपको कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट फर्स्ट पे, यानी कि सबसे ऊपर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक नंबर पे हमने हमारे जो सेकंड चैनल का जो लिंक है वो दिया है, तो उसके जाकर आपको सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि वहाँ पर भी हम अवेलेबल रहते हैं और बहुत सारी चीज़ें सिखाते हैं। हमने कहा ना कि ज़िंदगी ज़िंदगी जो है हमारी आसान किस तरह होगी, नॉलेज से। नॉलेज का ही नाम है हमारी ज़िंदगी को आसान बनाना, ये मेरे तरफ से, ठीक है। तो इसीलिए उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, उसके <coughs> उसके अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलेगा, उसको स्किप कर लो। और इस वीडियो के नीचे फिर भी अभी एक काम है, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी इंस्टाग्राम की, ट्विटर की और फेसबुक की लिंक दी है, उसको आप अगर फॉलो करके रखेंगे और हमारी किसी दिन ये जो वीडियो है यूट्यूब के डिलीट हो जाएंगे किसी कारणवश, तो आप मुझे वहाँ पे मिल सकते हैं, हमारे साथ वहाँ पे जुड़ सकते हैं। तो हमारे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम आपके पास जो भी अकाउंट हो उसको फॉलो करके रख देना, इसमें आपका ही बेनिफिट है, ठीक है, ताकि हमारा जो और आपका जो कॉन्टैक्ट है वो हमेशा के लिए बना रहे। इसीलिए मैंने वो तीनों जो है बना लिए, तो आप जाकर फॉलो करना है। तो चलिए दोस्तों, किसी मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.